सत्रह छः दो हज़ार बाईस का वो दिन जब अजमेर में एक नारा लगा जिसकी वजह से बताया गया कि उदयपुर में कन्हैयालाल की हत्या हो गई, लेकिन इन सब के पीछे सारी चीज थी, किस तरीके से कनेक्शन बैठाया गया। लेकिन उसके बाद गौहर चिश्ती बरी होकर के आ गए हैं और टीवी पर पहली बार हैं और सारे सवालों के जवाब वो देंगे। गौहर साहब, दो साल चार दिन आप जेल रहे, कोर्ट ने आपको बरी किया। सबसे पहली चीज कि आप दो साल चार दिन क्यों रहे, क्या कारण रहा, किस वजह से आपको ये सब झेलना पड़ा?
भाई दो साल चार दिन सिर्फ इसलिए झेलना पड़ा क्योंकि कोई ना कोई ऐसे समाज कंटक मेरे पीछे लगे हुए थे जो ये चाहते थे कि मुझे जेल में फंसाया जाए, झूठा रखा जाए, प्रताड़ित किया जाए। लेकिन न्यायपालिका से जो न्याय मिला है उससे मुझे ये उम्मीद हो गई कि कई समाज कंटक कुछ भी करना चाहे, जब तक न्यायपालिका में न्याय जिंदा है कोई बेकसूर पराजित नहीं हो सकता।
सत्रह तारीख को हुआ क्या था, आपकी जुबानी आप बताएं कि सत्रह तारीख को क्या हुआ था घटनाक्रम।
सत्रह तारीख को निज़ाम गेट पर एक प्रोटेस्ट रखा गया था जो जुलूस के रूप में था, और उसके पहले थोड़ी देर की बातें रही गई कि भाई हमारे नबी की शान में अगर जिसने गुस्ताखी की है, हम माननीय प्रधानमंत्री जी से और राज्य सरकार से, यानी केंद्र सरकार और राज्य सरकार से अपील करते हैं कि इनके खिलाफ उचित कानूनी कार्रवाई की जाए। और हमें उम्मीद है, उम्मीद थी और उम्मीद रहेगी केंद्र सरकार से भी और राज्य सरकार से भी कि जिन्होंने एक धार्मिक भावना को इतनी बड़ी ठेस पहुंचाई है, क्योंकि किसी एक व्यक्ति विशेष के लिए बात होती तो कोई बात ना होती। पूरी दुनिया में मुसलमान हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मानता है और उनके पीछे ही अपनी ज़िंदगी गुजारता है। तो कोई भी धर्म किसी भी व्यक्ति को ये इजाज़त नहीं देता कि वो किसी के धर्म के लिए अनलगर गलत टिप्पणी करे जिससे समाज में अराजकता फैले।
उस दिन के बाद में एक मैसेज और वीडियो घूमा जिसमें Sar Tan Se Juda का नारा लगा, सच्चाई क्या है आप बताएं।
मैं शायद पहले भी चुका हूँ, आपने शायद रिकॉर्ड नहीं किया होगा उसमें। ये जो नारा Sar Tan Se Juda का नारा मैंने नहीं लगाया था।
आपने जो नारा लगाया था वो क्या था?
नारा तो ये था कि भाई देखो मेरे नबी की शान, बच्चा बच्चा है कुर्बान। इसका मकसद ये होता है कि जो इतने लोग इकट्ठा थे वो रैली में सिर्फ इसलिए जा रहे थे कि नबी की शान की खातिर, अपने ईमान की खातिर और इंसानियत की खातिर, ताकि कोई आइंदा किसी धर्म के खिलाफ ऐसी बात ना करे जिससे हिंदुस्तान का या दुनिया का माहौल ख़राब हो।
आपको क्या लगता है कि आपको फंसाया गया, आपको उकसाया गया, या आपकी आ, क्योंकि जो चीज़ें बनाई गई दो साल के बीच में आपने बहुत सारी चीज़ें झेली होंगी, आपके परिवार ने फेस की होगी और आपके परिवार ने भी ये सोचा होगा, आपने भी सोचा होगा कि सारी जो चीज़ें आ रही हैं उसको किस तरीके से फेस किया जाए।
बिल्कुल, ये दो साल चार दिन जो मेरी ज़िंदगी के गुजरे हैं, ये मैं और मेरे परिवार के अलावा शायद कोई नहीं समझ सकता।
क्योंकि अगर आपने कुछ किया हो तो दो साल तो क्या बीस साल काट के भी आपको अफसोस नहीं होगा। अगर आपने कोई अपराध किया ही नहीं है और उसकी वजह से आपको दो साल चार दिन सज़ा मिल जाए तो ये समझो कि आपने अपनी ज़िंदगी वो लम्हे ना तो मुझे अब शासन लौटा सकता है और ना प्रशासन लौटा सकता है।
आपके लिए कहा गया कि आप अजमेर छोड़ करके हैदराबाद चले गए और हैदराबाद से पुलिस आपको लेकर के आई।
पुलिस मुझे लेकर नहीं आई, असल में मैंने खुद वहाँ पर सरेंडर किया था और सरेंडर भी नहीं किया था, बल्कि पुलिस की तो ये दर हकीकत मैं क्या बताऊँ आपको, आप अगर चार्जशीट पढ़ेंगे तो पुलिस ने झूठा दर्शाया, मुझे अरेस्ट किया ही नहीं गया था हैदराबाद से।
जो फैसला आया उसमें कोर्ट ने विवेचना करते हुए कहा कि पुलिस के पास कोई पुख्ता सबूत ही नहीं थे। आप मानते हैं कि पुलिस ने अपनी तरीके से चीजें मॉडिफाई करने की कोशिश?
बिल्कुल, नो डाउट, अगर पुलिस ने अपनी तरीके से मॉडिफाई ना की होती तो मेरे पर मुकदमा बनता ही नहीं था कि झूठा प्रकरण दर्ज ही कहीं ना कहीं मेरे खिलाफ एक बहुत रचनात्मक साजिश है। अब इसके पीछे कौन है मैं नहीं कह सकता।
एक बड़ी आ, सवाल ये बनता है कि मौन जुलूस की स्वीकृति ली गई थी, लेकिन उसके बाद वहाँ नारे लगे, सारी चीज़ ली, लेकिन उस विवेचना, कोर्ट की विवेचना में ये भी लिखा हुआ है फैसले में कि उन दोनों लोगों को पुलिस बुलाती तो पूछती, गवाह बनाती तो कुछ होता।
देखो, मौन जुलूस की स्वीकृति किसके नाम थी ये मुझे नहीं पता है, लेकिन हाँ, ये जो नारे का लफ्ज़ दिया गया है, नारे तो वहाँ लगे ही नहीं है। ये जो मैंने आपको फिर दोहरा दूँ, ये एक कहावत होती है, जैसे मिसाल के तौर पर आप लोगों में कहा जाता है कि कोई भी आप किसी को धर्म को मानते हैं तो उसके लिए आप जय जयकार करते हैं। तो ये एक हमारे मोहम्मद साहब की शान में जय जयकार थी कि देखो मेरे नबी की शान, बच्चा बच्चा है कुर्बान। इसका ये मकसद कहीं नहीं है कि आप इसको किसी नारे का रूप दे दें।
जो उदयपुर में हुआ उसके बाद अमरावती और बहुत सारी चीज़ें देखने को मिली, लेकिन आरोप आपके ऊपर मंडे गए और उसके बाद में अब गौहर चिश्ती क्या देखते हैं और क्या सोचते हैं?
भाई, सबसे बड़ी बात तो मुझे बड़ा अफसोस है ये कि हमारे साथ जो प्रशासन में दलबीर सिंह फौजदार या उस वक्त जो भी अधिकारी थे, जिन्होंने जो मेरे खिलाफ प्रकरण दर्ज किया, चलो दर्ज हो गया कोई बात नहीं, हो जाता है दर्ज, कोई भी किसी के खिलाफ प्रकरण दर्ज करा सकता है, ये अधिकार है। लेकिन आईओ की जिम्मेदारी बनती है कि कम, कम से कम इन्वेस्टिगेशन तो ऐसी करे सच और झूठ सामने आ जाए। उन्होंने मुझे झूठा फंसा दिया, तीन सौ दो, एक सौ पंद्रह झूठी लगा दी, जिसका मेरा कन्हैया लाल से कोई लेना देना नहीं, इस प्रकरण का कन्हैया लाल से कहीं कोई लेना देना नहीं, और ना हमारे प्रोटेस्ट में कहीं भी कन्हैया लाल का जिक्र किया गया है। कन्हैया लाल का हमारा कोई लेना देना नहीं, उससे हमारा जिक्र भी नहीं है। हमारा तो प्रोटेस्ट नूपुर शर्मा के खिलाफ था, और वो भी नूपुर शर्मा के खिलाफ का मकसद ये नहीं था कि कोई उसे मार दे या कोई उसे कत्ल कर दे। हमारा मकसद ये था कि केंद्र सरकार और राज्य सरकार हमारी आस्था और भावना को समझते हुए कोई उचित कार्रवाई करे।
इन सब का दोषी आप किसे मानते हैं? इन सब चीज़ों को, जो चीज़ें हुई और देश में इस तरीके की घटनाएं हुई, उस उन सब चीज़ों का दोषी आप आ, किसे मानते हैं?
देखो, मैं तो दोषी नहीं मानूंगा कि दोषी मेरे मानने से नहीं होगा। दोषी मानना और नहीं मानना ये न्यायपालिका का काम है। और न्यायपालिका में जहाँ तक मुझे ध्यान है, सुप्रीम कोर्ट की टिप्पणी मैंने अपनी आंखों से टीवी पर देखी थी, उस पर यह कहा गया था कि ये सारे घटनाक्रम की जिम्मेदारी, जो भी Rajasthan में या हिंदुस्तान का माहौल ख़राब हो रहा है उदयपुर कांड के पीछे कहीं ना कहीं नूपुर शर्मा का बयान शामिल है।
थ्योरी बनाई गई और आपको टच करने की कोशिश की गई कि जो कन्हैया हत्याकांड के आरोपी थे वो अजमेर भाग के आ रहे थे, आपको टच करने की कोशिश की गई, कनेक्शन बिठाने की कोशिश की गई, लेकिन फैसला तो कुछ और आया।
भाई, ये आपके सामने है कि दो साल चार दिन जो समाज कंटकों ने या गलत अनुसंधान अधिकारियों ने, अनुसंधान अधिकारी को मैं समाज कंटक नहीं कह रहा हूँ, अनुसंधान अधिकारियों ने गलत आई इन्वेस्टिगेशन करी, उस कारण और कुछ समाज कंटक, हर समाज में अच्छे बुरे लोग होते हैं, जिन्होंने भ्रम फैलाया कि गौहर चिश्ती की वजह से काम हुआ, लेकिन हकीकत ये है कि इसके पीछे टोटल ना तो दरगाह के प्रोटेस्ट का कोई रोल है और ना ही गौहर चिश्ती का कोई रोल है।
एक बड़ा सवाल है और ये आपसे जानना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि इस चीज़ का जवाब आपसे बेहतर कोई नहीं दे सकता कि जिक्र ये आया कि अंदर मीटिंग भी हुई, इसका सीसीटीवी वायरल हुआ, उसमें पीएफआई से जुड़े हुए लोग थे, पाकिस्तान से जुड़े हुए लोग आए थे, सारी चीज़ों को आपसे कनेक्शन बिठाने की कोशिश की गई। मैं वापस से कह रहा हूं कि वापस से कनेक्शन बिठाने की कोशिश की गई क्योंकि उस टाइम का दरगाह में एक मीटिंग का वीडियो भी सामने आया था।
भाई, असल में जो मेरे खिलाफ ये साजिश रची गई, आप कोर्ट का फैसला पढ़ें, कोर्ट के अंदर इन सब चीज़ों को नकार दिया गया है कि ना कोई मीटिंग के साक्ष्य मिले हैं और ना ही किसी किस्म के प्रकरण मेरे जरिए होना पाया गया है। मुझे कोर्ट से बरी किया गया है। तो इस, इस सारी बातें क्लियर ये दर्शाती है कि इस केस से मेरा कहीं से कहीं तक कोई लेना देना नहीं था, ना है। और मैं खुश हूँ कि न्यायपालिका से मुझे बहुत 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 शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने मुझे न्याय दिया।
एक आखिरी सवाल, गौहर चिश्ती अजमेर में है, बरी हो चुके हैं, फैसला आ चुका है, अब क्या सोचते हैं और क्या पैगाम देना चाहेंगे?
मैं पूरे हिंदुस्तान के हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई तमाम भाइयों को पैगाम देना चाहूँगा, क्योंकि मैं गरीब नवाज़ की बारगाह से ताल्लुक़ रखता हूँ। गरीब नवाज़ सरकार के गद्दी नशीन खादिम हैं हम लोग, और गरीब नवाज़ की बारगाह में सभी मज़हब व मिल्लत के लोग आते हैं और अकीदत के साथ, आस्था के साथ सरकार में ज़ियारत करते हैं। और उन ज़ियारत करने वालों की दुआ करने वाले हम ही लोग होते हैं कि इनकी मनोकामना बाबा पूरी कर दो। तो जब हम उनके लिए दुआ करते हैं तो हम किसी भी समाज के लिए बुरी सोच या घृणा रख ही नहीं सकते हैं। और बस इतना कहना चाहूँगा कि तमाम लोग आपस में मिलकर रहें, जो भी चाहे वो किसी पार्टी से ताल्लुक़ रखता हो या किसी धर्म से ताल्लुक़ रखता हो या किसी भी विशेष वर्ग से ताल्लुक़ रखता हो, उसके भड़कावे बहकावे में ना आए, अपने हिंदुस्तान की शांति अमन को कायम व दायम रखे। ये हमारा गहवारा है, ये हमारा मुल्क है, हमारा वतन है। ऐसी जो नापाक ताकतें हैं जो हमारे मुल्क की एकता और अखंडता को तोड़ना चाहती है, उनको मुंह तोड़ जवाब दें।
नूपुर शर्मा माफी?
क्या नहीं?
नूपुर शर्मा को माफ़ी मैं देने वाला कौन होता हूँ? हमने अपनी एफआईआर थानों में, कोर्ट में पेश कर दी है और हमें उम्मीद है कि न्याय पालिका हमारे साथ न्याय करेगी।
दो साल के बाद कोर्ट ने गौहर चिश्ती को बरी कर दिया है। गौहर चिश्ती अपने आप में ये चीज कह चुके हैं और बता चुके हैं कि मेरा उदयपुर हत्याकांड से कोई लेना देना नहीं था और ना ही मैं उस आ, केस के बारे में किसी तरीके की वार्तालाप या जानने की कोशिश कर रहा था, ना ही वो मेरे कोई किसी संपर्क में थे। बहरहाल जो चीज बताई गई इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर्स के जरिए वो बिल्कुल अलग थी और कोर्ट ने उस पर अपना फैसला सुनाते हुए गौहर चिश्ती और उनके साथियों को बरी कर दिया है। गौहर चिश्ती ने पहली बार टीवी पर आकर ये सब तमाम चीजों का खुलासा किया कि मेरे ऊपर लगे आरोपों को किस तरीके से तोड़ मरोड़ के पेश किया गया था।
एक आखिरी बात,
एक सेकंड, हाँ।
और आखिरी बात मैं तमाम हिंदुस्तान के वासियों से कहना चाहूँगा, उसमें हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, जिन लोगों ने सत्य का साथ देते हुए मेरे लिए प्रार्थना करी, मेरे लिए दुआ करी, जिनकी दुआ और प्रार्थनाओं का नतीजा है कि आज मैं बरी हो गया हूँ और अपनी फैमिली के साथ फिर से आपके सामने हूँ और उम्मीद करता हूँ कि हर अच्छे इंसान के साथ, सच्चे इंसान के साथ लोगों की दुआ होनी चाहिए। बहुत बहुत शुक्रिया पूरे हिंदुस्तान वासियों का।